Hello friends, search academy में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने हिमालय के विभाजन एवं हिमालय की चोटियों के बारे में जाना था। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वो वीडियो ज़रूर देख लें। इस वीडियो में हम दून घाटी एवं द्वार घाटी के बारे में जानेंगे तथा साथ में यह भी जानेंगे कि यह किन पहाड़ों के बीच में पाया जाता है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए जानते हैं दून घाटी एवं द्वार घाटी के बारे में। दून घाटी एवं द्वार घाटी मध्य हिमालय एवं शिवालिक श्रेणी के बीच में स्थित घाटियों में से ही कुछ दून घाटी एवं द्वार घाटी कहलाती है। पहाड़ियों के पश्चिमी घाटी को दून घाटी, जैसे कि देहरादून, कोटरी दून, पाटली दून। जैसे कि देखिए दोस्तों, ये अगर कोई पहाड़ है तो इसके पश्चिम में ये ये वाला प्रदेश आता है तो इसे दून घाटी कहा जाता है। इसी में से एक प्रसिद्ध है देहरादून, जो कि उत्तराखंड की राजधानी भी है। यह एक दून घाटी है, इसीलिए इसके नाम के अंत में दून लगा हुआ है। चलिए अब जानते हैं द्वार घाटी के बारे में। पहाड़ियों के पूर्वी घाटी को द्वार घाटी कहा जाता है, जैसे कि हरिद्वार। अब जैसे कि पिछले इमेज में हमने देखा था कि इस साइड को घाटी को दून घाटी कहा जाता है और इसके पूर्वी घाटी को द्वार घाटी कहा जाता है। इसमें से सबसे प्रमुख आपका हरिद्वार है। यह दोनों घाटी दून एवं द्वार घाटी मध्य हिमालय एवं शिवालिक श्रेणियों के बीच में ही पाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने जाना कि दून एवं द्वार घाटी क्या होती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही अमेजिंग और नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Search Academy को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।